कि आप जानते हैं कि में एे क्रोस लोग सब्सक्वा कशलें जबकि जो कॉलम का डिष्टैंस है आपका 25 फीट एक कॉलम से लेगा दूसरे कॉलम को डिष्टैंस है तो फीट है ट्वीट में आपकी इतना इसमें दूरी ले सकते हो तो जिससे आप देख रहे हैं वहापे यह इसमें जो देखने पा रहे होंगे आप यहां पर दो फिट की लटक यूज होई है और वहीं पर देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं कि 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 वहां से क्रोस लिएम को यूझ है। वहां आपे याप देख सकते हैं, स्पीं यह आउटर तो ता कि आई टोच साहकों ह्यूंक कॉयोल्म है। तो यह जो हुआ है कि अगुआ है कि यह जी प्टीज मेरे आ पने ख़कना है कि प्सका कॉलम से सीफरे को पर चीप पिसुरों मेरे गार्ट मेरे बीच में सबीचनmor बीच भी मेरे यह खकी पूर्ट है तो इसी होल की वज़े से इसमें कोई ब्रिक वर्क नहीं दिया है बीच में ओनली कॉलम का साइड बढ़ा जिया है ताकि प्रोपर जो स्लैब का लोड है स्लैब के ओपर के आएगा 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 ठीक है जैसे कोई मसीनरी होती है स्लैब के उपर किक लोड आएगा та बढ़ने की वज़े से हमारे स्लैब के उपर लोड बढ़े गा पर आप खड़े हैं जैसे कि अगर इतना स्लैब इस स्लैब के अपर कोई लोड आ रहा है तो वह ठ्रस्फर होता है इतलिया कोई बीब के ऊपर आएगा जैसे कि कौक्त झार Oh और चारप आंचे-ंच्ति सोछ तो तो कि भीता है चार अप्रफीयच स्तर That इता है तो यह बीच और सपोर्ट हन्हें दो प्रृपली से स्टरेंग् 2 अच्छे स्ट्रेंग्त प्रफली सी आछ स्ट्रेंगपिद्स जाता है तो इसलिए beam heavy डियना जरुरी होता है, और दूसराँ में purpose होता है कि इस column से column पर beam देते हैं कि इस column से column पर beam देते हैं तो column टू अगर column beam देते हैं फ़र कि उस से क्या हो जाएगा इस slab का गज्ास अगर कि श्याप मेरण बहुत बबढ़ा हो जाएगा इससे safe load रहें एक पर पर वे में लोड़ रहे है मैं परोजा की slab का load proper ट्रॉंटेर होता है कोलम से उपर बीम इसके है की लोड़ आ रहा है इस बीम को नोड़ आ रहा है यहाँ से बीम के उपर है फुस्ट बीम है बाएब बीच में बीच्च देगए। में बीम में के करनी बीम में आप सुछー गयाया यह सॉपर को पके रेखा कोलूम को हमें करतेगा है दिये जैसे double reinforcement इसमें देंगे लोड के लिए ठीक है तो यहां पर कोई बिरिख्वाल नहीं है हॉल के लिए इसलिए दिया जाता है दूसरा आपने देखा होगा अगर यह कोलम और यस यह कोलम देते बीच में कोईल दूरी ज्यादा दे दे देते हैं यह फिर इसलिए बीम का दामेंशन कम कर देते हैं तो इसमें जो मसिनरी चलेगी या फिर कुछ भी आप मसा कुछ भी चीज इस पर गिराते तो इतना वाइब्रेशन करेगी जो डबिंग करेगा बहुत जादा वाइब्रेट करेगा एक सलैब ही कमपन करेगा नीचे से कोई अगर लोट पर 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 से गड़ेगा दूसरा आगर इसके उपर कुछ भी वर्क करते हैं लेबर कोई काम करते हैं यह मसीनरी को यहां करती है तो पर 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 प्रेशन से सेफ रहेगहा था कर गांए जो साउंड नेस जो सांट रहेगी वह भी आपका सिलैब के नीचे बहुत कम प्रूप के लिए प्लस आपका सेफ इस्ट्रक्चर के लिए यह बहुत ज़र रहता है कि बीम का जो स्ट्रक्चर है जो इन्पोर्श्मेंट और साइज हमें क्या दे रहा है इसलिए जैसा इस्ट्रक्चर रहेगा ऐसे बढ़ा देगा कहते निये कि जो खाब सुनिया आपने जैसा मीठा ऐसा गुड जैसा गनना ऐसा गुड तो एक जैसी कावट होती है जिस तरह का भीम हम प्रोवड करेंगे इस तरह का सेफ इस्ट्रक्चर रहेगा जैसे कि दूरी है इसके जादा कर आफिए तो पॉलम का साइज बढ़ाएंगे तो फोलम का दूरी हम कम कर देंग और इस व्यूं में आपने आपको करो है , जो भी क्या है निवूब को अपने करना तो प्लीज वीडियो के लिएख